Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education JNCT of Delhi की तरफ से 2 दिसंबर 2021 के लिए ईवीएस की वर्कशीट है। Worksheet number 123 B, class four के लिए वर्कशीट है। टेक्स्ट बुक का नाम है looking around, unit number eight reaching grandmother's house, इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं। और यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, पिछले पाठ में हमने ओमाना की यात्रा का एक अंश जाना। अपनी लंबी रेल यात्रा के बाद अब ओमाना कोट्टायम पहुंच चुकी है। बच्चों, जब भी कोई यात्री रेलगाड़ी से सफ़र करना चाहता है तो उसे रेलवे समय सारणी यानी कि रेलवे टाइम टेबल की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके ज़रिए ही बहुत सी जानकारियाँ जैसे कि गाड़ी का आरंभ स्थान, गंतव्य स्थान इत्यादि मिलती हैं। तो आज हम रेलवे समय सारणी यानी कि रेलवे टाइम टेबल के बारे में जानेंगे। बच्चों, आपको नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की रेलवे समय सारणी का एक नमूना सैंपल नीचे दिया गया है। इसे ध्यान से देखिए एवं अपने अध्यापक या अध्यापिका की सहायता से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। तो क्या दिया हुआ है हमें, ये है जैसे गाड़ी की संख्याएं, ये गाड़ी का विवरण, ये उनके आने का समय, ये जाने का समय, ये आरंभ स्थान और ये गंतव्य स्थान। तो पहला प्रश्न देखते हैं, पंजाब मेल की गाड़ी संख्या क्या है? तो देखो पंजाब मेल की गाड़ी संख्या क्या है, ये तो one two one three seven. अगला है रेलगाड़ी संख्या one two four seven two के आने का समय क्या है? तो देखो one two four seven two कौन सी है, ये वाली, और इसके आने का समय क्या है, इक्कीस थर्टी फाइव यानी कि नौ पैंतीस रात के, ठीक है। सर्वोदय एक्सप्रेस के जाने का समय क्या है? तो देखो ये है सर्वोदय एक्सप्रेस और ये है इसके जाने का समय चार पचास यानी कि सुबह के चार बज के पचास मिनट। अगला है स्वराज एक्सप्रेस नई दिल्ली स्टेशन पर कितने समय के लिए रुकती है? तो देखो ये है स्वराज एक्सप्रेस, ये है उसके आने का समय और यह है जाने का समय। तो वो आई कितने बजे, नौ पैंतीस पे, और गई कितने बजे, नौ चालीस पे। तो टोटल कितने मिनट का डिफरेंस हुआ, पाँच मिनट। तो इसलिए वो वहाँ पे कितने टाइम के लिए रुकी, पाँच मिनट के लिए। तो हम इसको लिखेंगे पाँच मिनट इसका उत्तर, ठीक है। अब आगे देखते हैं, राजधानी एक्सप्रेस के आने का समय आ, क्यों नहीं दर्शाया गया है? तो यहाँ पे देखो ये जो राजधानी एक्सप्रेस है इसमें आने का समय यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो आपको क्या लगता है कि ये क्यों नहीं दिया गया है? तो इसका उत्तर हम कैसे लिखेंगे कि राजधानी एक्सप्रेस के आने का समय इसलिए नहीं दर्शाया गया है क्योंकि यहाँ से रेलगाड़ी चलना आरंभ करती है। तो जहाँ से चलना आरंभ कर रही है वहाँ से वो आएगी कहाँ से, जब वो है ही, वो खड़ी ही वहाँ पे थी, वहीं से ही शुरू करेगी, तो वो कहीं से आई थोड़ी है, वो तो ऑलरेडी वहाँ पे थी, तो इसलिए आने का समय उसका नहीं हो सकता। अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, पंजाब मेल के आरंभ स्थान के स्टेशन का नाम लिखिए। ठीक है, तो देखो पंजाब मेल देखते हैं और इसके आरंभ वाला जो स्टेशन है, यानी कि जहाँ से शुरू हो रहा है, ये आरंभ स्थान कौन सा है? मुंबई। ठीक है, तो इसलिए हम इसका उत्तर क्या लिखेंगे? मुंबई। अगला है, राजधानी एक्सप्रेस के गंतव्य स्टेशन का नाम लिखिए। तो देखो राजधानी एक्सप्रेस देखते हैं हम, और जो ये है राजधानी एक्सप्रेस, और जो इसका गंतव्य स्थान है, मतलब ये कहाँ तक जाएगी? ये जाएगी सियालदह तक। ठीक है, तो इसका उत्तर हम यहाँ पर लिखेंगे, क्या हो जाएगा हमारे पास इसका उत्तर? इसका उत्तर हो जाएगा सियालदह। ठीक है, और लास्ट वाला जो प्रश्न है हमारे पास वो है पंजाब मेल किस स्टेशन तक जाएगी? तो ये देखते हैं, पंजाब मेल देखो ये है हमारे पास, और ये कहाँ तक जा रही है, किस स्टेशन तक, मतलब गंतव्य स्थान इसका कौन सा है? फिरोजपुर। ठीक है, तो इसका उत्तर हम कैसे लिखेंगे? हम लिखेंगे इसका उत्तर फिरोजपुर। ठीक है, अब एक एक्टिविटी करेंगे सभी बच्चे। Delhi से आगरा जाने वाली किन्हीं दो रेलगाड़ियों की काल्पनिक समय सारिणी तैयार कीजिए और अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ उसको शेयर कीजिए। और अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों के साथ अपनी किसी भी रेल या मेट्रो यात्रा का अनुभव साझा कीजिए। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो सभी को कोरोना से बचने के लिए छः फीट या दो गज की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।